नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Monu Kamboj सिरसा हरियाणा से। आज फिर से आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जैसे आप लोग पुरानी वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, ये वीडियो लोग भी आप लोगों को पसंद आएगी। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो पैनल के ऊपर रहने वाला है। पैनल की जो डिटेल्स है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, जो कि मेरे प्रैक्टिकल अनुभव के आधार पे मैंने जो डिटेल्स इकट्ठा की है वो आप लोगों के साथ यहाँ पे मैं शेयर करने जा रहा हूँ। बहुत से दोस्त हैं मेरे जो कि मुझे कॉल करते हैं या मैसेज करते हैं कि जैसे वो किसी ब्रांड में या किसी चाइनीज़ सेट में अगर panel change करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है, वो मिरर की प्रॉब्लम है, जिसको अगर बोर्ड के ऊपर ऑप्शन रहता है या आपके सेट में अगर ऑप्शन है मिरर का तो उसको आप हल कर लेते हैं बहुत ईजिली। कई बार क्या रहता है किसी किसी ब्रांड में या किसी किसी सेट में, जैसे कि चाइना के 59 जो आईसी रहता है बड़े वाला, उसके ऊपर अगर आप कोई पैनल डालते हो तो उसमें मिरर का ऑप्शन नहीं रहता है। सोनी का सेट रहता है उसमें मिरर का ऑप्शन नहीं रहता है। ऐसे पैनासोनिक, तोशिबा, कई ऐसे सेट आते हैं जिनमें डायरेक्टली मिरर आप नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे सेटों में जब आप पैनल चेंज करने जाते हैं तो मिरर का जो प्रॉब्लम आता है उससे बहुत ज़्यादा दिक्कत हमारे दोस्तों को करनी पड़ती है। तो उसके ऊपर मैं आज वीडियो लेके आया हूँ कि किस पैनल के जगह पे अगर कौन सा पैनल आप लगाते हो तो ईज़िली आपका जो काम है वो हो जाता है। तो उसके ऊपर पूरी डिटेल आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। साथ में अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, ताकि हम आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लेके आते रहें। अगर आपका कोई सुझाव है कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि हमारे जो नए दोस्त हमसे जुड़ने वाले हैं वो भी हमसे बहुत कुछ सीख सकें। तो हम यहाँ पे आज जो पैनल की डिटेल्स है वो मैं यहाँ पे इकट्ठा की है। मैंने पैनल के यहाँ पे टीकोन है, स्केलर है, सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने रखी हुई हैं कि कौन कौन सा पैनल आपको मार्केट में ज़्यादातर देखने को मिलता है और किस पैनल की जगह कौन सा पैनल अगर लगाओगे तो आपको मिरर का जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा। तो चलते हैं हम अपने यहाँ पे पैनल्स के ऊपर। तो दोस्तों, कई तरह के पैनल आपको मार्केट में देखने को मिलेंगे, अलग-अलग कंपनी के पैनल होते हैं। तो किस तरीके से उनके ऊपर आपको काम करना है, कौन सा पैनल अगर आप ब्रोकन हो जाए या ख़राब हो जाए तो चेंज करना है, तो कौन-कौन सा पैनल सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। ज़्यादातर कौन-कौन सा पैनल आपको मार्केट में देखने को मिलेगा। तो सबसे ज़्यादा जो पैनल एक एलजी का और सैमसंग का, ये दो पैनल हैं जो कि बहुत ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलते हैं। पुराने सेटों में सैमसंग या एलजी का ही पैनल ज़्यादातर आप लोगों को देखने को मिलेगा। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा पैनल आप लोगों को देखने को मिलेगा वो है बीओई का पैनल। बीओई का पैनल बहुत से ब्रांड्स में भी यूज किया गया है, बहुत से जो मार्केट के सेट है उसमें भी आपको बीओई का जो पैनल है वो देखने को मिलेगा। उसके बाद ए यू ओ का पैनल जो रहता है वो आपको मार्केट में बहुत से सेटों में देखने को मिलेगा, चाहे वो सोनी लगा सकते हो या मार्केट के कोई सेट हैं उनमें आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद जो अभी बहुत ज़्यादा आप लोगों को पैनल देखने को मिलता है वो है पांडा का पैनल। टीकोन वाला भी हो सकता है, स्केलर वाला भी पैनल होता है। ये सिर्फ समझाने के तरीके के लिए मैंने यहाँ पे एक टीकोन या स्केलर इकट्ठे किए हैं कि कौन-कौन से ब्रांड में आपको कौन-कौन से कंपनी के पैनल जो हैं आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। तो पांडा का भी पैनल आजकल मार्केट में आया हुआ है। एच के सी का पैनल है वो मार्केट में आपको देखने को मिलेगा। इस तरीके का स्केलर या इस तरीके का टीकोन भी इसके अंदर आता है यहाँ पे एच के सी। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा पैनल है तो आप पैनल की डिटेल निकाल सकते हैं गूगल पे जाके। वहाँ पे आपको जो पैनल के मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसका आपको नाम पता चलेगा, आपको उसकी डिटेल पता चलेगी। जो कि लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को पैनल की डिटेल्स बताई कैसे आप लोगों को गूगल के द्वारा पैनल की डिटेल्स निकालनी है, तो उस तरीके से भी आप ये चीज़ें निकाल सकते हैं। अगर स्केलर पे या टिकोन पे अगर लिखा हुआ है उसका कंपनी का नाम तो आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, अदरवाइज़ आप गूगल से भी इनको जो डिटेल है इसकी निकाल सकते हैं। उसके बाद सी शॉट का पैनल है, ये भी बहुत से ब्रांड्स में यूज किया गया है। सी शॉट का पैनल जो है बत्तीस इंच में या चौबीस इंच में, तैंतालीस में, अभी बहुत जगहों पे आपको सी शॉट का पैनल जो है देखने को मिलेगा। इसी तरीके से एक इनोलेक्स का जो पैनल है, इनोलेक्स कंपनी जो पैनल बनाती है, ये भी बहुत से सेटों में आपको देखने को मिलेगा। इसी तरीके से पुराने कुछ सेट थे जिनमें शार्प का आपको पैनल देखने को मिलेगा, जो कि आजकल बहुत कम आपको दिखाई देता हो, लेकिन शार्प का पैनल जो है वो कई सेटों में यूज किया गया है। इसी तरीके से कुछ पैनासोनिक के भी अलग मॉडल आते हैं, पैनासोनिक का अलग पैनल आता है, वो आप लोगों को सेटों में देखने को मिलता है। तो ये कुछ मैक्सिमम पैनल की डिटेल्स है जो आप लोगों को देखने को मिलेगी। मैक्सिमम पैनल हैं जो कि आप लोगों को अलग-अलग ब्रांड में, अलग-अलग टीवीज़ में देखने को मिलते हैं। तो इन पैनल्स की मैंने दो कैटेगरी बनाई है कि किसकी जगह कौन सा पैनल आप लगा सकते हैं। दो कैटेगरी में ये पैनलों को मैंने यहाँ पे रखा है। अगर आपके पास कोई पैनल आता है ब्रोकन और आपको देखना है उसके अंदर कौन सा पैनल लगा हुआ है, तो उसकी जगह पे कौन सा पैनल आप फिट कर सकते हैं। आपको मिरर का जो प्रॉब्लम है वो नहीं आना चाहिए। सबसे पहले तो उसकी फिटिंग आपको देखनी है कि फिटिंग आप उसके अंदर कर लेते हैं उसकी बॉडी के अंदर। उसके बाद आपको चेक करना होता है कि किस तरीके से आपको उसके रेगुलेशन है या उसका एलवीडीएस की सेटिंग है वो कैसे करनी है। वो सारी डिटेल्स मैं ऑलरेडी वीडियोस में दे चुका हूँ। तो मैं इनको अलग-अलग कैटेगरी में पहले आप लोगों को रख के दिखाता हूँ।
तो पहली कैटेगरी जो है वो मैंने यहाँ पे छांट के रखी है, अलग बना के रखी है। पहली कैटेगरी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि इस कंपनी का पैनल अगर लगा हुआ है तो आप कौन सी कंपनी का पैनल उसके अंदर आसानी से फिट कर सकते हो। सबसे पहले मैंने आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा सैमसंग का पैनल। अगर आपके पास कोई ब्रोकन पैनल आता है जिसके अंदर सैमसंग का पैनल लगा हुआ है, सेट के अंदर सेट कोई ऐसा आता है जिसमें सैमसंग का पैनल है, तो उसमें आप AUO का पैनल बिठा सकते हैं अगर पास आपके पास है। इसी तरीके से अगर आपके पास शार्प का पैनल है तो वो बिठा सकते हैं। सी सोट का अगर आपके पास पैनल रखा हुआ है तो आप वो लगा सकते हैं। इसी तरीके से HKC का जो पैनल है अगर ये चाहिए, अगर आपके पास है तो ये आप बिठा सकते हैं। मतलब इसमें कोई भी पैनल अगर आपके पास, जैसे कि AUO का पैनल पहले लगा हुआ है आप मान सकते हैं आपकी LED में ब्रोकन है या ख़राब है, उसको आपको रिप्लेस करना है तो आपको या तो उसके अंदर सैमसंग का पैनल या सी सोट का पैनल, HKC का, शार्प का, ये पांचों जो पैनल हैं इनका जो डेटा है वो लगभग सेम रहता है, सेम इनका जो मिरर है वो सेम रहता है। इनको अगर एक दूसरे के आपस में एक दूसरे के बीच में, तो आपका जो मिरर का प्रॉब्लम है वो नहीं आना चाहिए। इनमें से एक पैनल जो है वो आप मार्केट से लेके रख सकते हैं एक कैटेगरी का, और आप सब में इन पांचों कंपनियों के पैनल में आप एक पैनल को लगा सकते हैं। आपका जो मिरर का प्रॉब्लम है वो मेरे हिसाब से जो मैं प्रैक्टिकली मैंने आप लोगों को बता रहा हूँ कि किया है, वो आपको नहीं आना चाहिए। दूसरी कैटेगरी पे बात करते हैं, वो है यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये एक कैटेगरी मैंने यहाँ पे सिलेक्ट की है। मान लीजिए आपके पास कोई सेट आता है जिसमें BOE का पैनल लगा हुआ है, LG का पैनल लगा हुआ है, पांडा का पैनल लगा हुआ है या इनोलेक्स का पैनल लगा हुआ है, तो आप इनमें से कोई भी पैनल आपके पास है, इनमें से कोई भी एक पैनल आप मंगा के रख सकते हो, चाहे वो इनोलेक्स का मंगा के रख सकते हो या पांडा का लगा या LG का या BOE का। इनमें से कोई भी पैनल अगर आपके पास है तो आप उसकी जगह पे उसको लगा सकते हो और आपका जो मिरर का प्रॉब्लम है वो आपको नहीं देखने को मिलेगा। जिस सेट में सर्विस मोड में अगर मिरर का ऑप्शन है उसमें मैंने आपको पहले भी बताया, आप कोई सा भी पैनल आप फिट कर सकते हो। अगर आपके पास मिरर का ऑप्शन नहीं है, जैसे सोनी में या पैनासोनिक में या कुछ और ब्रांड आते हैं जिनमें मिरर का ऑप्शन आपको ईजिली नहीं कर सकते हैं, उसमें आप लोगों को वही पैनल लगाना है, उसी कैटेगरी का पैनल लगाना है जिस कैटेगरी का पैनल उसके अंदर लगा हुआ है। सबसे पहले फिटिंग इंपॉर्टेंट है, उसके बाद आपको जो मैंने दो कैटेगरी बताई हैं उस हिसाब से अगर आपके पास पैनल दो कैटेगरी के रहते हैं तो आपको जो मिरर का प्रॉब्लम है वो सॉल्यूशन आपका निकल जाएगा। तो इस तरीके से मैंने दो कैटेगरी में पैनलों को रखा हुआ है, एक L G, B O E, Innolux, Panda और इसमें आप पैनासोनिक भी शामिल कर सकते हैं। इसी तरीके से एक कैटेगरी जो है सैमसंग, ए यू ओ, सी सोट, एच के सी या शार्प की है। इसमें से कोई भी अगर पैनल मेरे पास एक भी रहता है तो मैं इसको इसके लिए रखता हूँ और इस कैटेगरी को इसके लिए रखता हूँ। तो इस तरीके से मार्केट से जैसे कि आप बी ओ ई का पैनल लेके रख सकते हैं या पांडा का, तो आप इनमें से किसी में भी लगा सकते हैं। इसी तरीके से आपको इसमें से कोई भी एक पैनल मिलता है मार्केट में तो आप उसको लेके रख सकते हैं। आप इनके द्वारा जो प्रॉब्लम आपको आती है मिरर की वो बहुत ही आसानी से इसको सोल्व आउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये एक जानकारी थी जो मैंने अपने अनुभव के आधार पे आप लोगों के साथ शेयर की है। उम्मीद करता हूँ कि जो आप लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है मिरर का, जो आप लोग पैनल चेंज करते हैं मिरर का प्रॉब्लम आता है, उससे आप लोगों को थोड़ा सा ज़रूर इससे आप लोगों को सीखने को मिलेगा। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो इसको शेयर करें, लाइक करें और अगर आप लोगों का कोई सुझाव है तो कमेंट करें। और अगर फिर से मैं आपको लोगों को कहना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हम आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आते रहें। धन्यवाद दोस्तों।